नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Sahitya Jyoti. आज के इस वीडियो में हम लोग सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी द्वारा रचित प्रियतम नामक कविता को पढ़ेंगे। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हिंदी के आधुनिक साहित्य के एक महान कवि माने जाते हैं, जो कि किसी परिचय के मोहताज नहीं है। इनके द्वारा रचित रचनाएं काफी प्रसिद्ध रही हैं। आज हम प्रियतम कविता को पढ़ेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। एक दिन विष्णु जी के पास गए नारद जी, पूछा मृत्युलोक में यह कौन है पुण्यश्लोक। मृत्युलोक का अर्थ क्या होता है? पृथ्वी। ठीक है, मृत्युलोक शब्द का अर्थ है पृथ्वी। मैं यहाँ लिख देती हूँ, आप लोग देख समझ लीजिएगा। पृथ्वी में यह कौन है पुण्यश्लोक। पुण्यश्लोक का अर्थ होता है उत्तम चरित्र वाला या यशस्वी। ठीक है, यशस्वी। भक्त तुम्हारा प्रधान, विष्णु जी ने कहा एक सज्जन किसान है, प्राणों से प्रियतम। उनकी परीक्षा लूंगा, हंसे विष्णु सुनकर यह कहा ले सकते हो। तो आइए हम इसके सरलार्थ को देखने का प्रयास करते हैं। तो यह एक कहानी की तरह है कि एक दिन क्या होता है, कौतूहलवश यानी कि उत्सुकतावश एक दिन नारद जी भगवान विष्णु के पास गए और उन्होंने भगवान विष्णु से पूछा कि हे प्रभु, इस धरती लोक में यानी कि इस मृत्यु लोक में आपका सबसे प्रिय भक्त कौन है? विष्णु ने इस प्रश्न के उत्तर में एक किसान का नाम लिया और बताया कि वह भक्त मुझे अपने प्राणों से भी अधिक प्रिय है। इस पर नारद जी को थोड़ी हैरानी हुई और उन्होंने विष्णु के सामने उस किसान की परीक्षा लेने की अपनी मनसा यानी कि इच्छा जताई। वह कहते हैं ना कि उनकी परीक्षा लूंगा, तो यह बात सुनकर विष्णु जी क्या कहते हैं, हंसे विष्णु सुनकर यह कहा ले सकते हो। तो जब नारद जी कहते हैं कि मैं आपके उस भक्त की परीक्षा लूंगा, तो भगवान विष्णु ने नारद के इस विचार को स्वीकृति दे दी, कहा कि ठीक है, आप परीक्षा ले लो। तो आगे क्या होती है कहानी में, नारद चल दिए, पहुंचे भक्त के यहाँ। देखा हल जोत कर आया वह दोपहर को, दरवाजे पहुंचकर राम जी का नाम लिया।
स्नान भोजन करके फिर चला गया काम पर। शाम को आया दरवाजे पर, फिर नाम लिया राम का। प्रातः काल चलते समय एक बार फिर उसने मधुर स्मरण किया। तो जब नारद जी कहते हैं कि मैं उस भक्त की परीक्षा लूंगा, तो भगवान विष्णु कहते हैं ठीक है, ले सकते हो। तो अब नारद जी जाते हैं उस भक्त की परीक्षा लेने के लिए और देखते हैं कि भक्त जो है वो हल जोत कर यानी खेती करके दोपहर को आता है और पहुंचकर एक बार भगवान जी का, राम जी का नाम लेता है। फिर स्नान भोजन करके खाना खाकर नहाकर वो काम पर चला जाता है और फिर शाम को वापस लौटता है और फिर भगवान का नाम लेता है। और एक बार फिर सुबह प्रातः काल वो भगवान को स्मरण करता है, भगवान के मधुर नाम का स्मरण करता है। तो यहाँ पर इसकी सरलार्थ दी हुई है, ये देखिए आप लोगों को आसान करने के लिए यहाँ पर शब्दार्थ भी दिया गया है और सरलार्थ भी दिया गया है। हालांकि ये बहुत ही आसान है, पढ़कर ही समझ में आ जाएगा कि क्या कहा जा रहा है। और नारद जी क्या देखते हैं कि वह जो भक्त है वो केवल तीन बार ही भगवान का नाम लेता है, है ना? तो बस केवल तीन बार नारद चकरा गए, किंतु भगवान को किसान ही क्यों याद आया। गए विष्णुलोक, बोले भगवान से, देखा किसान को दिन भर में तीन बार नाम उसने लिया है राम का। बोले विष्णु, नारद जी आवश्यक दूसरा एक काम आया है, तुम्हें छोड़कर कोई और नहीं कर सकता, साधारण विषय यह। तो क्या होता है, तो नारद जी है वो सोचते हैं कि इस किसान में ऐसा क्या खास है, यह तो केवल दिन भर में तीन बार ही भगवान का नाम लेता है। ऐसा नहीं है कि मेरी तरह दिन भर नारद नारद नारायण नारायण ही करता रहता है, ऐसा तो नहीं है, यह तो केवल तीन बार ही भगवान का नाम लेता है, तो इसमें ऐसा क्या खास है, क्यों भगवान को इसकी याद आई। तो वो भगवान विष्णु के पास जाता है। भगवान विष्णु उसकी मनसा को समझ जाते हैं और कहते हैं कि पहले एक काम करो, एक बहुत जरूरी काम आया है, पहले उस काम को करो, फिर तुम्हारी बात मैं सुनूंगा, और तुम्हारे अलावा इस काम को और कोई नहीं कर सकता है, यह कोई साधारण बात नहीं है। तो भगवान विष्णु उसे एक, उन्हें एक दूसरा काम दे देते हैं। यह सरलार्थ आप लिख लीजिएगा, मैं यहाँ रोक देती हूँ, वीडियो को पॉज करके आप अवश्य इसके अर्थ को लिख लीजिएगा, क्योंकि पंक्ति दी जाएगी व्याख्या करने के लिए, तो वहां पर ये आपके लिए सहायक होगा।
बाद को विवाद होगा, यानी कि अभी जो काम आया है यह बहुत जरूरी है, बाद में मैं आपके बात को सुनूंगा, तब तक यह आवश्यक काम पूरा कर लीजिए। यह जो जरूरी काम है पहले आप उसे पूरा कर लीजिए। तो काम क्या है देखिए, तेल पूर्ण पात्र यह लेकर प्रदीक्षा प्रदक्षिणा कर आइए भूमंडल की। ध्यान रहे, यहाँ पर ध्यान होगा, ध्यान रहे सविशेष एक बूंद भी इससे तेल न गिरने पाए। लेकर चले नारद जी आज्ञा पर कृत लक्ष्य, एक बूंद तेल उस पात्र से गिरे नहीं। तो क्या काम दिया है भगवान ने उन्हें? उन्होंने भगवान ने उन्हें एक कटोरी दी है, एक पात्र दिया है और उस पात्र में पूरा तेल भरा हुआ है और उन्होंने कहा इसे लेकर आप पूरी पृथ्वी का चक्कर लगाइए, लेकिन ध्यान रखिएगा कि इस कटोरी से तेल की एक बूंद भी जमीन पर गिरने ना पाए। तो ये काम उन्होंने दिया है कि आपको पूरी कटोरी तेल से भरी हुई कटोरी लेकर पूरे भूमंडल का एक प्रदक्षिणा यानी कि चक्कर लगाकर आना है। पर ध्यान रखना है कि उस तेल से, उस पात्र से एक भी बूंद तेल की गिरे नहीं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर शब्दार्थ दिया हुआ है, प्रदक्षिणा का अर्थ है परिक्रमा कर, परिक्रमा करना, ठीक है, परिक्रमा करना होगा, ठीक है। और आप यहाँ पर सरलार्थ देख सकते हैं, इसे आप लिख लीजिएगा। आगे देखते हैं, योगी राज जल्द ही विश्व पर्यटन करके लौटे बैकुंठ को, तेल एक बूंद भी उस पात्र से गिरा नहीं। उल्लास मन में भरा था, यह सोचकर तेल का रहस्य एक अवगत होगा नया। नारद को देखकर विष्णु भगवान ने बैठाया स्नेह से, यह तो उत्तर तुम्हारा यहीं आ गया। बतलाओ, पात्र लेकर जाते समय कितनी बार नाम इष्ट का लिया? एक बार भी नहीं। संकित हृदय से कहा नारद ने विष्णु से। तो नारद जी पूरी पृथ्वी का, पूरे भूमंडल का परिक्रमा कराए हैं, चक्कर लगाकर आए हैं और मन में बहुत खुश हैं कि भगवान विष्णु ने जो मुझे कार्य दिया है मैंने उसे बहुत ही अच्छे से कर लिया। पूरे भूमंडल की मैंने परिक्रमा कर ली और एक बूंद भी तेल उस पात्र से गिरा नहीं। तो भगवान ने मुझे यह कार्य क्यों सौंपा और इसमें क्या रहस्य है, इस बात को मैं जानूंगा, इसलिए वो मन ही मन बहुत खुश है। तो जब भगवान विष्णु के पास वे पहुंचते हैं तो भगवान विष्णु उससे प्रश्न करते हैं कि अच्छा तो तुम परिक्रमा कर आए, तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है, पर ये बताओ कि जब तुम परिक्रमा कर रहे थे तो कितनी बार मुझे याद किया तुमने? तो देखो तुम तुम जो प्रश्न मुझसे पूछने आए थे कि वह किसान मुझे इतना क्यों प्रिय है, उसका उत्तर तो यहीं पर है। बताओ, तुम्हें जो कार्य दिया गया था वह कार्य करते वक्त तुमने कितनी बार मुझे याद किया? तो यह बात सुनते ही नारद जी बहुत ही लज्जित होते हैं और बताते हैं कि एक बार भी मुझे आपकी स्मरण नहीं आई, मुझे आपकी याद नहीं आई। आगे देखते हैं। काम तुम्हारा ही था, ध्यान उसी लगा रहा, नाम पर नाम फिर क्या लेते और, विष्णु ने कहा नारद, उस किसान का भी काम मेरा दिया हुआ है, उत्तरदायित्व भी लादे हैं, एक साथ सबको निभाता और काम करता हुआ नाम भी वह लेता है, इसी से है प्रियतम। नारद लज्जित हुए, कहा यह सत्य है। और फिर भगवान उन्हें बताते हैं कि उस किसान को जो दायित्व दिया गया है, जो कार्य दिया गया है, वह कार्य भी उसे मैंने ही दिया है और उस कार्य को करते वक्त भी वह मेरा नाम लेता है। पर आप बताओ आपने कितनी बार नाम लिया, क्योंकि आपको जो काम दिया गया था वो भी मैंने ही दिया था और उस काम को करते वक्त आपने मुझे एक बार भी स्मरण नहीं किया, परंतु आप उस किसान को देखो जो सुबह से लेकर शाम तक मेरे दिए द्वारा दिए गए कार्य को करता रहता है और उसे करते वक्त भी वो तीन बार मुझे याद करता है और इसी कारण वह मेरा सबसे अधिक प्रियतम है। और यह बात सुनकर नारद जी बहुत ही लज्जित होते हैं और कहते हैं कि हाँ, ये बात सत्य है, वह किसान आपका प्रियतम भक्त। तो यहाँ पर आप इसका शब्दार्थ देख सकते हैं, ठीक है, आप यहाँ पर इसका शब्दार्थ देख सकते हैं और इसी के साथ इसका सरलार्थ यानी कि व्याख्या भी दी गई है। व्याख्या लिखना बहुत आवश्यक है क्योंकि बीच में से कोई एक पंक्ति उठाकर दे दी जाएगी, तब वहां पर यह व्याख्या जो है वो आपके लिए मददगार सिद्ध होगी। तो ये देखिए यहाँ पर अंतिम तक है, ठीक है। और इसी के साथ मैं ये कहना चाहती हूँ कि यह पाठ जो है कि व्याख्या यहीं पर समाप्त हो रही है। इसी की दूसरी वीडियो भी जल्द ही जारी की जाएगी जिसमें इस पाठ से संबंधित जो प्रश्न उत्तर है वह दिया जाएगा, तो उसे भी देखना ना भूलें। और यदि यह कविता आपको अच्छी लगी हो, यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो, तो इसे लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।